और इस वक्त बड़ी खबर बांगलादेश और भारत की सीमा से जहां बड़ी संख्या में बांगलादेश से भाग कर भारत की सीमा पर अलप संख्यक पहुँचे हैं भारत बांगलादेश सीमा के तीन पोस्ट पर बांगलादेशी अलप संख्यक नागरिकों की भारी भीड जमा हो गई है तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं इनकी तादाद 500 के आसपास बताई जा रही है जिन तीन पोस्ट पर भीड जमा हुई है उनमें सिलिगुडी, लोकेश पोस्ट शामिल है, बीएसेफ इन्हें अंदर घुसने से रोक रही है, बीएसेफ और बॉर्डर गार्ड बांगलादेश के कमांडर लेवल के अधिकारी इस व्यवस्था पर नजर बनाए हुए है, आपस में संबाद भी चल रहा है, जिनके पास वैद खानूनी द वज़ा से वहाँ खेतों में आ गया है, बांगलादेशी परिवार खेतों में खड़े हैं, जिरो पॉइंट पर इन्हें रोक कर रखा गया है, बांगलादेश की सीमा पर इस वक्त कैसे हाला थैं, घुस पैट रोकने को लेकर सुरक्षा बलों के तयारी कैसी है, यह आपको सीधे ग्राउंड जिरो से दिखाते हैं, बांगलादेश बॉर्डर से, देखिए न्यूज 18 की एक्स्क्लोसिव रिपॉर्ट जितने में उनकी नाओ आपको दिखाई दे रही है, यह जितना एरिया आपको दिखाई दे रहे हैं, वो लोग दिखाई दे रहे हैं, निजाम दिखाई दे रहा, यह जो लोग दिखाई दे रहे हैं, जूट के यह खेती करते हुए, वहीं तक भारत की सीमा है, और वो फ्ल यहां से बापस जा रही हूं पदमा नदी जो गंगा से निकली हुई एक नदी है जब भारत में होती है तो हुगली होती है और जब वो बांगलदेश के तुलब बढ़ रही है तो इसे फदमा नदी का जाता है लेकिन सुरक्षा व्यवस्ता पूरी तरीके से चाक्चौबंध है नाविक हो हम हो या हम आदमी हो सभी की एंट्री की जा रही है रजिस्ट्री की जा रही है बेसे लगातार निगरानी कर रहे होंगे और ये अब मैं भारत की तरफ बढ़ रही हूं फिर से घूमिये निजान थोड़ा सा मेरे पीछे वो बांगलादेश का हिस्सा हो गया आप देखेंगे मैं भांगलादेश का वो हिस्सा पीछे छोड़ाई हूं अब ये मैं भारत की तरफ बढ़ रही हूं इदर बाकपत पहुंचे जल शक्ती मंत्री स्वतंत्र देव सिंग ने बांगलादेश की बहाने विपक्ष पर हमला बोला मंत्री ने कहा कि बांगलादेश में मंदिर जलाए जा रहे हैं और हिंदूओं को मारा जा रहा है एक भी बिक्ति नहीं बोला यभी तक, जितने लेकर दिल्ली से बांबे तक यहां धर्ना देते थे, इतने मंदी टूल गया है, इतने हिंदों मारे गया, एक बिक्ति नहीं बोला, क्या अत्याचारा है, एक हिंदुस्तान है कि जहां पर सभी को समच्छन देता है, यहां हमारी सरकार रोती सभी को भिकाश कर शेमन मंतरी आवाज से सब लोग पाथे हैं रोड़ शड़कां समी के लिए घर गरनल समी के लिए बाकी देशों में तो आप पाकिस्तान देख लिए बंगलादेश देखि लिए जहां-जहां हिंदू है बेचारा मतलब मंदीर तोड़े घर एक आभी बयान सामने आया जगद्गूरों ने हालात परशंता जताई और सरकार से बांगलादेश में हिंदूओं की रक्षा की मांगी है अपने भारतियों के वहां रक्षा होने चाहिए और हिंद्गों के विश्ची रक्षा होनी चाहिए इन इन वीडियो पहले ही और मैं मानता हूं कि बंगलादेश के बंगलादेश में जो कुछ हुआ है वो किसी की प्रणा से हुआ है यह बात हमारे विज़े समंत्री ने भी कही मैं भी कह रहा हूँ पाकिस्तान ने सब करवाया पाकिस्तान ने अमेरिका के साझिस सब करवाया है और जो कुछ हो रहा है और दुरभागे पूल है